लो जानिमन, आगे आपना ताज में, यानि अपने सपनों का घर ये आपका घर है? अरे जान, मेरा नहीं, अपना घर, बोलो अपना घर मगर आप तो कह रहे थे कि आपके पास बहुत बड़ी कोठी है चलो छोड़ो, कोई बात नहीं आप जैसा पती, तो बड़ी किस्मत वाली को मिलता है और मैं तो बहुत किस्मत वाली हूँ, कि आप मुझे पती की रूप में मिले अरे गुलाबो, किस्मत वाला तो मैं हूँ, जो इतनी सुन्दर बीवी मुझे मिली अरे आईये मटरू, मेरे यार कैसा है तू? मैं तो ठीक हूँ, तो तेरी सुना कैसा है तो? एक दम मस्त, बैठके अरे मटरू भाई, ये चिडिया कौन है? अरे पंदू, ये तेरी भाबी है भाबी, इसने घर से बाग के मुझे से शादी की है, बड़ी दिलेर है ये तो फिर हो जाए मटरू भाई, इसी बाग पे एक एक जाम अरे क्यों नहीं पंदू, दो मईने हो गए पूरे, मैंने शराब के दर्शन नहीं किये, जा फटा फट लेया, अभी लाया लगावाई मटरू, चेर्श यार, पंदू, मज़ा नहीं है यार, तो ऐसे कर, एक एक पटियाडा पैग और बना, अभी ले तो, बिना पानी के बनाना, खुल भर दे, ये ले मटरू पटियाडा पैग, चेर्श आप शराब भी पीते हो, हाँ, पीता हूँ, डार्लिंग, पीता हूँ, इसमें गलती क्या है, मैं तो कहता हूँ, तू भी एक पैग लगा ले, मगर आप तो कह रहे थे जी, कि आप तो शराब को हाथ भी नहीं लगाते हैं, और अब ये, अरे ओ गोरी चिडिया, बनाओं क् पैग, ये क्या पक्वास कर रहे हैं आप, जरह तमीज से बात कीजिए, साली कुतिया, इसको तमीज सिखाएगे तू, इसको, मेरे दोस्त को, ये सही तो बोल रहा है कि एक पैग तू भी लगा ले, वैसे भी तू ये पैग लगाना सीख ले, हमारे दंदे में बड़ा काम ह पैगा जर्निमन, वाब मटरू, अब की बार लाया है तू मस्त चोरी, बहुत मज़ा आएगा इसको बेजने में, बहुत पैसे मिलेगे, ये क्या बोल रहा है जी, और आप क्या धंदा करते हो, अरे गुलाबो, तेरी जैसी मस्त, चिडियों को मैं अपने जाल में फसारता हूँ, और आगे मोटे रेट में बेज देता हूँ, बस ये ही दंदा है छोटा सा, इसका मतलब आपने मुझे दोखा दिया, और वो सब प्यार, एक नाटक था, हाँ, हाँ, वो सब एक नाटक था, नाटक, और हमारी ये शादी, ये शादी, पता नहीं, ऐसी कितनी शादिया कर चुका हूँ अभी तक मैं, हराम खोर, तुने मुझे दोखा दिया, मैं तो खून प्याँ जाँगे, हाली हराम खोर, मेरे गिर्बान पे हाथ डालती है तू, मेरे गिर्बान पे हाथ डालती है तू, रुक तुझे, अभी मैं बताता हूँ कि मैं क्या चीज हूँ, ये ले, शारे तारों की बोटर भी तूँ, अरे अर्पकरी से! अर्पकरी से! हाँ, हम मेरा माल निकाल, मुझे दूसरी चीडिया पंसाने की तैयारी करनी है, ये पकर मठरू, पूरे धाई लाकर पे, अर्पकरी से! ये लिदर बेट! रुक, तुझे मैं बताता हूँ! हरामियों, भोले भाले मासूम लड़कियों की जिन्दगे बर्बाद करते हो तुम दो नो? बहल, वह में माफ कर दो! हलो, पुली स्टेशन? में सैनल मी! मैं राभंद्ध कर दो! ये जैलती!!! घंगो!' मैंडम जी, वण आप नहीं कियाथा ख्या पूली अबिस्टेशन में? हवालदारसाब गिरफतार कर लो इन हरामियों को, यह इन्साम नहीं है, यह जलाद है यह मासूम और बोली-घि लड़कियों को सबसे पहले अपने प्यार के जाल में फ़शाते हैं और फिर उन से शादी करते हैं और शादी करने के बाद उन्हें बजार में बेच देते हैं इन्होंने ना मेरे साथ भी यहीं दोका की है और इन्होंने मुझे जवदस्ती शराब भी पिलाई है वा बैटी वा आप जैसी बादूर लड़कों की वज़े से आज ये गैंग पकड़ में आई है वरना ये पाता पिता की मर्जी के विरुद इसे साधी कर ली अरे जरा सोचो उन मावापों पर क्या बीतरी होगी मुझे माफ कर दो जी मुझे बहुत बड़ी गल्ती होगी बहुत बड़ी चलो अब तुम जोनो जेल में चक्की पीशोगे चलो मेरे साथ चलो चलो मेरे प्यारी बहनों आज का जो हमने वीडियो बनाया है वो आपको संदेश देने के लिए बनाया है कि घर से कभी भी भाग कर शादी ना करे ऐसा करने पर आपके मावाप और खांदान का नाम बदनाम तो होगा ही साथ में आपका जीवन भी खतरे में पढ़ सकता है जैसा क कि इस वीडियो में मेरे साथ हुआ और अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए कोमेंट कीजिए शेयर कीजिए और भाईयो मारा चैलने सस्क्राइब भी कर दिया करो